जय हिंद सभी डिफेंस pensioner बंधु, मुझे उम्मीद है आपका sparsh पेंशन निरंतर निर्बाध रूप से आ रहा होगा और इसी दिशा में मैं sparsh ट्रेनिंग प्रारंभ किया हूं। इस श्रृंखला में आप प्रतिदिन हमारे वीडियो को देख रहे होंगे और कुछ न कुछ वैल्यू एडिशन अवश्य ही आपको मिल रहा होगा। तो आज पब्लिक के ही मांग पर, आप सबों की ही मांग पर हमने यह वीडियो गढ़ा है कि अगर sparsh की डाटा में जो दिखा रहा है या दिखा ही नहीं रहा या गलत दिखा रहा, आधा अधूरा दिखा रहा, तो इसके लिए क्या किया जाए। तो इसके लिए sparsh में प्रावधान जो दिया हुआ शिकायत ग्रीवियंसेस है, तो इसे ग्रीवियंसेस को किस तरह से लॉज करना है, ये संपूर्ण प्रक्रिया चरणबद्ध तरीके से बड़ा ही संक्षिप्त रूप में मैं इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। तो आइए, सबसे पहले आप सबों का मैं Narendra Kumar, wellness consultant, entrepreneur trainer, आग्रह करता हूं कि हमारे चैनल में आए हैं तो सब्सक्राइब अवश्य करें, कमेंट करें, लाइक करें, नोटिफिकेशन बेल आइकन हिट करें। और अब कई तरह की समस्याएं आ रही हैं। अभी तक मैं अपने ट्रेनिंग में सारे वीडियो चरणबद्ध तरीके से दिखाते रहा हूं, जिसमें मैं बताया हूं कि किस तरह से माइग्रेशन हुआ, इसका पहचान कर लें। अगर आपको एसएमएस आया, यूजर क्रेडेंशियल आया तो किस तरह से उसे इस्तेमाल करना, अगर यूजर क्रेडेंशियल नहीं आया तो किस तरह से प्राप्त कर लेना है, किस तरह से सक्सेसफुल लॉगिन करना है, किस तरह से मैंडेटरी डिक्लेरेशन करना है, किस तरह से लाइफ सर्टिफिकेट सबमिट करना है। तो ये सब तमाम जानकारियां मैं आपको दे चुका हूं। किस तरह से प्रोफाइल को मैनेज करना है। अब इसी श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए मैं बताने जा रहा हूं कि किस तरह से ग्रीवियंसेस लॉज कर सकते। तो जैसे ही आप यूजर आईडी को इस्तेमाल करते हुए आप सक्सेसफुल लॉगिन करते हैं, कौन सा वेबसाइट, नाम अब तक याद ही हो चुका होगा, H T T P S colon double slash sparsh dot defence pension dot gov dot in. जैसे सक्सेसफुल लॉगिन कर लेंगे तो आपको अपना डैशबोर्ड मिलेगा, जिसमें आपको अपने नाम के साथ welcome किया जाएगा। जहां की लेफ्ट साइड में तीन पैरेलल लाइन दिखेंगे, यहां आपको क्लिक करना है, लेफ्ट क्लिक करना है माउस से या मोबाइल से कर रहे हैं तो टैप कीजिए जस्ट, आपको एक टास्क पेन खुल जाएगा जिसमें कि तरह तरह की मेनू रहेगी। उसमें क्या क्या होते हैं उस मॉड्यूल में, ट्रैक स्टेटस से स्टार्ट होता है, life certificate, identification, my profile, grievances, projected tax summary रहेंगे, स्लैब वाइज समरी रिपोर्ट रहेंगे, टैक्स प्रोजेक्शन रिपोर्ट रहेंगे, माई डॉक्यूमेंट रहेंगे, सर्विस रिक्वेस्ट आदि तमाम मेनू वहां अवेलेबल होते हैं। लेकिन आपको उन सबों पर नहीं, ग्रीवियंसेस पर करना है।
जब जैसे ही ग्रेवियंस पर क्लिक करेंगे तो वहाँ आपको एक कॉलम ड्रॉप डाउन मेनू आएगा, जहाँ की आपको करना है कि फाइनेंशियल है या नॉन फाइनेंशियल, यानी कि पेमेंट रिलेटेड है या अदर्स है। अगर पेमेंट रिलेटेड है, रुपया कम आ रहा है, डीए नहीं आ रहा, कम आ रहा, कम्यूटेशन रीस्टोर हो जाना था, रीस्टोर नहीं हुआ, आपका उम्र 80 हो गया, क्वांटम आना था, क्वांटम नहीं आ रहा या एफएमए नहीं आ रहा है, इस तरह से किस डिसेबिलिटी पेंशन नहीं आ रहा, वार का नहीं आ रहा, किसी भी तरह के फाइनेंशियल रिलेटेड अगर है तो फाइनेंशियल पेमेंट रिलेटेड कर लें। और अगर उसके अलावे कोई पर्सनल डिटेल, एड्रेस से संबंधित, पीपीओ नाम, date of birth, spouse name से संबंधित है तो अदर्स कर लें। और फिर आपको एक एडिटेबल बॉक्स आते हैं, इसमें आप अपना जो रिक्वायर्ड डिटेल्स है, जो आपकी विषय वस्तु है, इसे आप दर्ज करें। और दर्ज तो करें ही, इसके साथ ही आपको सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट भी पीडीएफ या इमेज फॉर्मेट में तैयार रखें। जो भी आप कहना चाहते हैं, सपोज आपको डिसेबिलिटी पेंशन नहीं मिल रहा, लेकिन डिसेबिलिटी का कोरिजेंडम पीपीओ आपके पास है, तो डिसेबिलिटी पीपीओ आपको तैयार रखना पड़ेगा उसी सिस्टम में, लैपटॉप में, टैब में, कंप्यूटर, मोबाइल, जहां भी आप कर रहे हैं वहां तैयार रखें, ताकि आप सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकें। क्योंकि हो सकता है कि रिकॉर्ड ऑफिस उस डॉक्यूमेंट को अपने डॉक्यूमेंट से वेरीफाई करेंगे, तब जाके ऑथराइज करेंगे और तब जाके आपके शिकायत दूर होंगे। कई लोग कहते हैं कि हमने ग्रेवियंसेस दिया, अभी तक कुछ हुआ नहीं। आपको प्रॉपर ग्रेवियंसेस लिखना है, उसमें ज़्यादा राम कहानी लंबा नहीं बनाना, टू द पॉइंट ही 2 से 3 लाइन के तहत ही आपको अपने बिंदु लिख देना, आपको अपना परिचय नहीं देना, ज़्यादा बैकग्राउंड हिस्ट्री नहीं लिखना है, उसके कारण क्या अफेक्ट हो जाएगा ये सब नहीं देना। सिर्फ ये देना है कि इस कॉलम में ये चीज़ चेंजेज है, इसे ऐसा होना चाहिए, आप वो सजेस्ट कीजिए और सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट दीजिए। तो ग्रेवियंसेस ऐसा पाया गया कि 7 दिन में भी हो गया और 1 महीना में भी नहीं हुआ। जब भी आप ग्रेवियंसेस देते हैं ये ट्रैक स्टेटस में वहाँ दर्ज हो जाता है, इसे आप देख सकते हैं। और धीरे धीरे यह अभी धीरे हो रहा, थोड़ा सा स्लो है, इस पर स्पष्ट टीम को काम करना है, लेकिन हमें उम्मीद रखना है, धैर्य भी रखना है। अगर कुछ भी समस्या है तो आप ग्रेवियंसेस में डालें, वो एक दर्ज हो जाता है। और निश्चित है अगर ग्रेवियंसेस में भी काम नहीं बन रहा तब आप सीपी ग्राम के लिए जाइए। सीपी ग्राम के लिए मैं डेडिकेटेड वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूं, जहां मैं पूरा स्क्रीन ऑनलाइन मैं दिखाया हूं। तो यहां मैं अपने वीडियो को सिर्फ grievances how to lodge, how to write, इन्हीं बिंदुओं पर मैं रखना चाहता हूं। मुझे उम्मीद है ग्रेवियंसेस, क्योंकि ग्रेवियंसेस से रिलेटेड कई सारे हमारे pensioner बंधु, बुर्ज, बुजुर्ग लोग कमेंट कर रहे थे कि किस तरह से करना, तो मुझे लगा कि एक वीडियो ही अपने ट्रेनिंग श्रृंखला चल ही रही है, इसमें हम बता देते हैं। और जैसे ही आप ग्रेवियंसेस दर्ज करेंगे तो यहाँ बताते चलूँ कि आपको एक एक्नॉलेजमेंट भी आएगा, यहाँ नंबर आएगा आपके ईमेल पर, रजिस्टर्ड ईमेल पर, और एसएमएस भी आएंगे कि your data has been submitted successfully. तो इस तरह से आप समझ सकते हैं कि हमारा ग्रेवियंसेस दर्ज हो चुका है। तो बहुत बहुत धन्यवाद, हमारे साथ निरंतर बने रहते हैं, जीवन का बहुमूल्य समय देते हैं। फिर से बोलता हूं आप सबों को जय हिंद, और चैनल अवश्य ही सब्सक्राइब करें, लाइक करें। बहुत बहुत धन्यवाद। फिर से मिलता हूं इसी श्रृंखला की अगली वीडियो में।